चलो भाई, बिग बॉस के घर के बारे में बात करनी बहुत ज़रूरी है। जिस तरीके से सारा खान का ये जो ड्रामा चल रहा है या फिर वाकई में सारा बहुत ज़्यादा अपसेट है। अगर वो अपसेट है तो किस बात से है कि Vivian ने उसको नॉमिनेट कर दिया? वैसे Vivian ने तो बाकी लोगों को भी नॉमिनेट किया, लेकिन बाकी तो इतने घबराए हुए से, इतने बौखलाए हुए से नहीं नज़र आ रहा है। ये तो फिर ये सारा को क्यों इतनी बौखलाहट मच रही है? दरअसल बात ये है कि सारा को कहीं ना कहीं ये पता लग गया है कि मैं इस हफ्ते एविक्ट हो सकती हूँ और इसीलिए सारा बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है। उनको समझ में नहीं आ रहा है, वो बौखला चुकी हैं कि भाई मैं करूँ तो करूँ क्या। और आप सबने कल देखा ही, कल जिस तरीके से वो अविनाश ईशा को लेकर के गंदे कमेंट्स कर रही थी, Vivian की एक्स वाइफ तक पे वो चली गई थी, Vivian के बेड पे जिस तरीके से रात को जाके बैठी हुई थी। और उसके बाद अब जो सारा ने किया है वो तो हदे पार चीज़ें की हैं भाई। वो तकिए, बेडशीट, चादरें सब फेंकती हुई नज़र आ रही है। वहाँ पे हैं अपने माइंड कोच, लेकिन माइंड कोच कुछ कर नहीं पा रहे हैं। वो उसको समझाने की भी कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो सुनने को तैयार नहीं है। और बाहर आके वो बिल्कुल ऐसी बौखला सी गई है, मुझे नहीं रहना, I don't want to leave this house, ऐसा सब कुछ बोलती हुई नज़र आ रही है। उसको शिल्पा बाकी के लोग पकड़ते हुए भी नज़र आ रहा है। अच्छा, Vivian पे भी कुछ इसने मारा है और इस तरीके की चीज़ें ये करके साबित क्या करना चाहती है भाई सारा? तुम्हें अगर इतना ही डर था कि तुम एलिमिनेट हो जाओगी तो जब तुम बिल्कुल चुप बैठी थी, शांत बैठी थी, शहजादा को तुम बार बार कहती थी कि इसका कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है, तो वैसे तुम्हारा भी पॉइंट ऑफ व्यू नहीं था, तो शुरू से गेम तो खेलती ना, इन्वॉल्व तो होती ना, लेकिन तुम तो इन्वॉल्व ही नहीं हुई हो। अब तुम्हें लास्ट में डर लग रहा है कि कहीं मैं एलिमिनेट ना हो जाऊं। तो देखो जो आया है उसको जाना तो है ही। नहीं नहीं, मैं बिग बॉस के घर की बात कर रही हूँ कि जो बिग बॉस के घर में आया है उसको जाना है, है ना, ये सबको पता है। तो हो सकता है कि इस बार सारा का नंबर लग जाए और ये सारी की सारी बौखलाहट जो है वो इसीलिए नज़र आ रही है क्योंकि सारा को ये बात अच्छे से पता लग चुका है। चलिए आप अपनी राय लिखिएगा कमेंट में कि क्या आपको भी ये ड्रामा लगता है या वाकई में अपसेट नज़र आ रही है सारा।